अरे रब्बा, साफ साफ कुछ भी नहीं दिख रहा है।
परी को मिली राकेश के जिंदा होने की खबर, परी और राकेश हुए आमने सामने। जी हाँ, क्या है पूरी खबर, चलिए आपको बताते हैं। दरअसल हम बात कर रहे हैं Colors TV शो परिणीति की, जिसके अपकमिंग ट्रैक में हम यह देखेंगे कि परी ने मोंटी को सर्वेंट बनाकर राकेश के घर पर भेज दिया है और वहीं परी को इस बात का शक होता है कि कहीं ना कहीं राकेश अभी जिंदा हो सकते हैं, इसलिए परी तहकीकात में लग जाती है। एक और मोंटी का कॉल आता है और मोंटी बताते हैं कि राकेश के घर में कोई ऐसा इंसान आने वाला है जिसे हर किसी की नजरों से बचाया जा रहा है। उस इंसान को देखने की परमिशन किसी भी सर्वेंट को नहीं है और तभी परी ये अंदाजा लगा लेती है कि वो कहीं ना कहीं राकेश ही हो सकते हैं और परी राकेश के घर के पास पहरा देने लगती है। तहकीकात में बैठ जाती है परी राकेश के घर के पास, जहां पर अचानक से एक इंसान चद्दर ओढ़कर आता है, जिसे देखकर परी शॉक्ड हो जाती है, लेकिन कहीं ना कहीं ये सोचने लगती है कि ये इंसान कहीं राकेश ही तो नहीं। परी उस चेहरे को देखने की कोशिश करती है, लेकिन परी उसका चेहरा नहीं देख सकती है क्योंकि उसके साथ में कोई एक और इंसान था जो कि उसका खास था और उसे प्रोटेक्ट कर रहा था पूरी तरीके से। लेकिन यहाँ पे परी अंदाजा लगा बैठी है कि वो इंसान राकेश ही है, क्योंकि चादर के उड़ते ही परी एक झलक राकेश की देखती है। वेल, अब देखना होगा काफी इंटरेस्टिंग कि इसके बाद परी क्या फैसला लेती है और क्या सबूत जुटाती है। क्या लगता है आपको, हमें कमेंट्स के जरिए जरूर बताएं। साथ ही ऐसे और तमाम खबरों के लिए सब्सक्राइब करना ना भूलें।